दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे टारगेट HCS 2024 मंथ ऑफ दिसंबर का आपका टारगेट क्या रहना चाहिए। इसमें हम सब चीज़ों में बात करेंगे, जीएस पे, CSAT और आपका सब्जेक्ट, इस पे आपको कितना कितना टाइम देना है। हालांकि इसके लिए 85 डेज वाली जो मैंने आपको वीडियो बनाई थी उस पर भी बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं जैसे कि टारगेट HCS 2024 मंथ ऑफ दिसंबर। एनसीईआरटी आपकी कंप्लीट हो चुकी होगी। 15 दिन का मैंने उसमें टाइम आपको बताया था कि 15 दिन आपको सिर्फ और सिर्फ आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, 15 डेज, ताकि और दो बार कम से कम आपका रिवीजन हो जाना चाहिए। तो एनसीईआरटी उम्मीद है कि आपकी कंप्लीट होगी होगी क्योंकि एक तारीख तक ही उसका 15 दिन का टाइम आपका कंप्लीट हो चुका है। अगर नहीं हुई रिवीजन के लिए आप मुझे बता देना, ये वीडियो मैं रिवीजन के रूप, रूप में चालू कर सकता हूँ अगर आप कहेंगे तो। अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत उसकी नहीं है। अगर दो बार आपके अच्छे से कंप्लीट हो चुकी है, आपने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें उसमें नोट कर ली है। सेलेक्टिव सेलेक्टिव मैंने आपको एनसीईआरटी बता दी थी सिर्फ और सिर्फ HCS के लिए, वो जाके आप वीडियो देख सकते हैं, 85 डेज वाला भी देख सकते हैं। और जो मैंने लिस्ट बनाई भी टारगेट HCS 2024 की मैंने प्ले लिस्ट बना रखी है, ठीक है। ये हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ 26 या 25 वीडियो है, वो सारे HCS 2024 से रिलेटेड हैं। ये मैंने परसों ये वीडियो बनाई थी, कल परसों ये वीडियो बनाई थी, आप जाके देख सकते हो, उसमें सारी चीज़ें मैंने आपको बता रखी हैं। अब बात करते हैं आगे क्या है। आगे जैसे कि पहली बात तो आपको आपका जो टाइम है, टाइम आपको बढ़ाना पड़ेगा, स्टडी का टाइम, ठीक है। स्टडी टाइम आपको बढ़ाना पड़ेगा दिसंबर मंथ के लिए, क्योंकि आपको पता ही है टाइम कितना बचा हुआ है। अगर अच्छा फॉर्म की बात है, जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा, फॉर्म भर लेना भाई, लास्ट टाइम में फिर दिक्कत हो जाती है किसी न किसी तरह की, ठीक है। तो स्टडी टाइम आपको बढ़ाना पड़ेगा, कम से कम आठ घंटे की आपकी स्टडी होनी चाहिए, इतना टाइम तो आपके पास होना चाहिए। अब सर्विस वाले हैं या कोई और प्रॉब्लम है तो एक अलग बात है, फिर उसी हिसाब से मैनेज करना पड़ेगा आपको। तो एनसीईआरटी अगर कंप्लीट हो चुकी है, उसके बाद है आपकी सेकंड आती है रेफरेंस बुक। रेफरेंस बुक में मान लो इसमें तीन चीज़ें बात कर रहे हैं। रेफरेंस बुक में जैसे कि जीएस के लिए रेफरेंस बुक है आपकी, ठीक है, उसके बाद CSAT है, और तीसरा आपका OPTIONAL SUBJECT। तीनों साथ में लेके चलने पड़ेंगे, तीन इससे ज़्यादा चीज़ें उठाई भी नहीं जा सकती। जिनका OPTIONAL SUBJECT कंप्लीट है पहले से ही, एक बार दो बार रिवीजन आपने अच्छे से कर रखा है, उनको इन चीज़ों में ज़्यादा टाइम देना चाहिए, वो आप अपने हिसाब से मैनेज कर लेना। जिनका CSAT अच्छे से तैयार है, मैथ रीजनिंग का बैकग्राउंड है, ज़्यादा समस्या है नहीं, उनको जीएस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो ये चीज़ें आप अपने हिसाब से देख लेना, लेकिन मैं तीनों का ही आपको इसमें बता देता हूँ। जैसे कि रेफरेंस बुक है, अभी एनसीईआरटी आपने कंप्लीट कर रखी है, अगर आपने मान लो ज्योग्राफी उठा रखी है, ज्योग्राफी की रेफरेंस बुक मैंने आपको बता रखी है महेश कुमार बर्णवाल, और एटलस के लिए ओरिएंट ब्लैक स्वान का एटलस है। बुक आपकी महेश कुमार बर्णवाल ही मैंने बताई है। अगर आप पहले से कोई और फॉलो कर रहे हैं अलग बात है, ठीक है। तो ज्योग्राफी में मान लो अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ रखी है, एनसीईआरटी अगर आपने ज्योग्राफी की कंप्लीट कर रखी है, तो बेसिक और बहुत सी और चीज़ें, इन्वायरमेंट के टॉपिक और मतलब कि फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट आपका ज्योग्राफी उसमें कंप्लीट हो ही जाता है।
तो महेश कुमार बर्णवाल आपकी रिवीजन के रूप में रहेगा। और इसके लिए अगर आपको सिलेक्टिव थोड़े से टॉपिक चाहिए तो टॉपिक तो मैंने आपको बता रखे हैं। अगर आपको ये चाहिए कि महेश कुमार वर्णवाल की मैं चीज़ें मार करके दे दूँ, वो भी मैं कर सकता हूँ आपके लिए। अगर आप कहोगे तो नहीं, अगर आप पूरी करना चाहें तो पूरी कंप्लीट उसे कर सकते हैं। इसके लिए आपका टारगेट मान लो आपने पॉलिटी उठा रखी है, सबकी बात कर लेते हैं, किसी किसी ने कुछ उठाया होगा, किसी ने कुछ उठाया होगा, किसी ने हिस्ट्री उठा रखी है, हिस्ट्री में भी आपने तीन एनसीईआरटी पढ़ रखी है, ओल्ड एनसीईआरटी मैंने आपको बताई थी, तो उसमें भी आपका बेसिक क्लियर हो जाता है सारा का सारा, ठीक है। पॉलिटी में मैंने एक ही एनसीईआरटी बता रखी है, इसमें सब कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक आपका क्लियर हो जाता है, इसमें एम लक्ष्मीकांत है, ठीक है। और हिस्ट्री में मैंने आपको स्पेक्ट्रम की बता रखी है, और आर्ट एंड कल्चर के लिए बता रखी है, नितिन सिंघानिया की बुक है, उसके लिए मैं टॉपिक आपको बता दूंगा, ठीक है, उसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा। तो ये चीज़ें मैं आपको बता दूं, अगर आपने एक एक चीज़, एक ही चीज़ उठा सकते हैं, आप दो दो चीज़ें नहीं उठा पाओगे, ठीक है, एक एक चीज़ उठा सकते हो, दो उठा रखी है तो फिर आपको ये है कि OPTIONAL SUBJECT एक चीज़ तो आपको छोड़नी पड़ेगी फिर। तो ये है, मान लो जैसे ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में बात करूँ तो आपको जीएस को पहले तो ये डिसाइड होना चाहिए चार से पाँच घंटे आपको इसको देने ही देने हैं। तो कोई भी बुक है महेश कुमार बर्णवाल है, उसका आपका टारगेट जो रहना चाहिए, टारगेट का आपका या तो एक हफ्ते का या फिर दस दिन का आपका टारगेट, इससे ज़्यादा का टारगेट आपका नहीं रहना चाहिए। इसी हिसाब से आपका सिलेबस कंप्लीट हो पाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ ये चीज़, ठीक है। कुछ चैप्टर है, होते हैं वो छोड़ने लायक ही होते हैं, वो सेलेक्टिव मैं चीज़ें आपको बता दूंगा। हालांकि जो चैप्टर मैंने चैप्टर वाली वीडियो बना रखी है उसमें मैंने सारी चीज़ें बता रखी है, आप चैप्टर एक एक करके लगा भी सकते हैं, आप दो दो चैप्टर आप कंप्लीट करोगे तब भी आपके हो जाते हैं दस दिन में, बीस या पच्चीस चैप्टर आप आराम से कर सकते हो इसमें। पॉलिटी में भी ऐसे एम लक्ष्मीकांत के हैं, ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशन से जुड़े हैं वो सारे के सारे आप लगाने हैं। उसके बाद है हिस्ट्री, हिस्ट्री में भी ऐसी है, स्पेक्ट्रम का है, नितिन सिंघानिया के भी सिलेक्टिव टॉपिक आपको लगाने हैं। तो ये हफ्ते से दस दिन का आपका टारगेट रहना चाहिए, इससे ज़्यादा का टारगेट आपका नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसे चार पाँच घंटे दे रहे हो तो दो दो टॉपिक आप लगा सकते हो, दो की बजाय तीन भी लगा सकते हो। क्वेश्चन की अभी मैं बात नहीं कर रहा। उसके बाद है CSAT. CSAT की बात करें तो CSAT में मैंने बता ही रखा आपको कहाँ से कितने क्वेश्चन आते हैं, वो वीडियो आप देख सकते हो भाई। Target HCS 2024 जो प्लेलिस्ट है उस पर जाकर आप देख सकते हो, सारी सारी चीज़ें मैंने एक एक चीज़ आपको क्लियर कर रखी है। CSAT की बात करें तो मैंने बता ही रखा फिफ्टी परसेंट से सिक्सटी परसेंट, इस बार तो एट्टी से ऊपर चला गया था, एट्टी परसेंट तक है। मैथ रीजनिंग दोनों चीज़ें ज़्यादा आती हैं, ठीक है। तो आपको मैथ का एक चैप्टर उठा लेना है और रीजनिंग की एक एक्सरसाइज जरूर लगानी है, ऐसे करके ये चैप्टर आपका एक दिन में कंप्लीट होता है, दो दिन में, ये कोई मायने रखता, ठीक है, क्योंकि CSAT के लिए आपके पास टाइम है, जीएस में इतना टाइम नहीं है जितना आपका इसमें टाइम है। ये आपको दो चीज़ें मेन बेसिक आपको कंप्लीट करनी है और ये आप कर सकते हो। मैथ के मैंने आपको सेलेक्टिव टॉपिक बता रखे हैं, ठीक है, वो मैंने वीडियो मैंने बता दिया, दोबारा दोबारा बता देता हूँ। एच एस दो हज़ार Target hcs 2024 में मैथ के सारे टॉपिक बता रखे हैं, रीजनिंग है वो टॉपिक आपको उठाने हैं, दीवार पे चिपका लो अच्छे से, एक एक टॉपिक जो जो कंप्लीट होता है उसको मार्क करते चलो साथ साथ में, ठीक है। तो ये आप कंप्लीट करोगे, इसे दो से तीन घंटे आपको देने चाहिए, चार से पाँच घंटे आप वहाँ दे दोगे, एक घंटा इसके लिए निकालना है आपको OPTIONAL SUBJECT के लिए। जिनका OPTIONAL SUBJECT बिल्कुल भी नहीं वो या अभी आपने चूज़ किया है, ठीक है, OPTIONAL SUBJECT के लिए मैंने वीडियो बना रखी है, जाके आप देख सकते हो, तो वो दो घंटे से दे सकते हो जिनका CSAT मजबूत है, तो वो अपने आप से TIME MANAGE आप कर लेना। TIME MANAGEMENT का टारगेट आपका यही रहना चाहिए, जो ओवरऑल बात है, चार से पाँच घंटे आपको देने चाहिए जीएस के लिए, क्योंकि इसी के आधार पर मेरिट बनेगी आपकी, ये तो आपको पता ही है। कट ऑफ मैं दोबारा से बता देता हूँ, सिक्सटी प्लस लेके आपको चलनी है, ठीक है, सिक्सटी के आसपास ही बच्चों का हुआ है। आपका टारगेट प्लस का रहना चाहिए, सिक्सटी प्लस का रहना चाहिए आपका टारगेट, ठीक है। दो से तीन घंटे आपको इसको देने चाहिए CSAT को, और एक घंटा आपको सब्जेक्ट को देना चाहिए अभी के टारगेट दिसंबर के हिसाब से। पंद्रह दिन के लिए एनसीईआरटी मैंने बताई थी आपको, ठीक है। नेक्स्ट जनवरी का मैं आपको बता दूँगा, ये दिसंबर के लिए आपका टारगेट ये चीज़ों का रहना चाहिए। क्लियर होगी चीज़? वही आठ घंटे आपको निकालना है। अच्छा, ऐसा कुछ नहीं होता किसी का टाइम है, जैसे कि मॉर्निंग का कुछ लोग सुबह उठ के पढ़ते हैं, ठीक है, और कुछ लोग का रात का ही नाइट का ही रहता है पढ़ने का, ठीक है, जैसे मेरा नाइट का, तो ऐसा कोई मायने रखता उसमें, लेकिन ये चीज़ एग्जाम के टाइम में थोड़ी सी परेशान करती है नाइट वाली। बाकी सेलेक्टिव टॉपिक और चीज़ें मैं आपको टाइम टू टाइम बताता रहता हूँ। मैपिंग के लिए भी मैं बता दूंगा, जैसे ज्योग्राफी की मैपिंग कैसे कैसे करनी है, वो चीज़ें मैं आपको बताता रहता हूँ, ठीक है। इसमें सिर्फ मैंने यही बताया है कि आपको दिसंबर के महीने में आपका टारगेट क्या रहना चाहिए, आप TIME MANAGEMENT कर लेना अपने हिसाब से, क्योंकि मैं बताऊंगा आप ये नहीं है कि आप उसी हिसाब से फॉलो करो, क्योंकि किसी का CSAT कमज़ोर है, किसी बच्चे का OPTIONAL SUBJECT कमज़ोर है, किसी का जीएससी कमज़ोर है, तो इसमें तो आपको पता ही है इसके आधार पे आपकी मेरिट बनेगी, या तो आपको अच्छे से ही करना है और मेंस में भी आपको ये रहेगा ही रहेगा, ठीक है। इसमें आपको जो ध्यान देना है वो मैथ और रीजनिंग दो चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। अच्छा, जो बच्चे करंट के लिए पूछ रहे थे भाई, करंट के लिए मैंने आपको दोबारा से बता दूं, करंट के लिए मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा पंद्रह दिन पहले, क्योंकि इतना करंट इसमें नहीं आता, सेलेक्टिव ही करंट इसमें आता है, चाहे वो हरियाणा का हो चाहे वो नेशनल इंटरनेशनल करंट हो, ठीक है, वो आप मुझे बता देना। एनसीईआरटी अगर नहीं कवर की है अभी भी, कंप्लीटेड आपकी एनसीईआरटी नहीं हुई या रह गई है कोई एनसीईआरटी, तो वो भी बता देना भाई, ठीक है। उसके लिए वीडियो अलग से एक चैनल शुरू किया था द टॉपिक गुरु, उस पर मैं करंट के डालता था, अभी नहीं डाल पा रहा, उसे एक्टिव नहीं हूँ मैं, तो उस पर शुरू कर लेंगे ऐसे तो। तो ये चीज़ आप बता देना, और कोई क्वेश्चन हो किसी तरह का डाउट हो मन में तो वो भी आप मुझे बता देना। बाकी इसके लिए जो क्वेश्चन है जो उसके प्रीवियस ईयर पेपर के जो Hcs के हैं वो मैं लगवा दूंगा जल्दी ही, इन चीज़ों में काम चल रहा है, जल्दी चीज़ें शुरू हो जाएंगी। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।